मैं तो ये पूरे नौ दिन तक करती हूँ, मुझे करना ही करना है नौ दिन तक सबके अपना-पना तरीका होता है ये भगवान का शिंगाज करूँगी, कुछ लोग बहुत अच्छे से करते है जब ये सब कुछ कंप्लीट हो जाता है तो बिल्कु एक पुरा सा सुप्रीम सा मिलता है जो बहुत अच्छा लगता है बहुत लंबा फेस्टिबल है ये नौ दिन का इसना लंबा फेस्टिबल थोड़ा कभनी होता है तो डेक्परेशन अच्छी लगता है कुछ लोग जलाते हैं कुछ लोग नहीं जलाते हैं कुछ लोग इसना जाते से स्टार्ट करते हैं तो कुछ लोग दिनमार्श में आती हैं उनसे स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप सब लोग के लिए हैपी नवरात्रे आज है नवरात्री का पहला देन तो आज से ये नौ दिन का लंबा फेस्टिवल स्टार्ड हो चुका है तो मैं उट गई हूँ और उटके मैंने आज सबसे पहले अपने सारे काम में बटा लिये है नाश्ता भी बन चुका है और लंच भी अल्मोस मैंने बना दिया है मैंने हमेशा फेस्टिवल की डेकॉरेशन विगएरा एक दो दिन पहले ही कर लेती हूँ ताकि फेस्टिवल वाले दिन मुझे बहुत ज़्यादा लोड नहीं होगा या बहुत ज़्यादा प्राब्लम नहीं होती है तो मैंने मतरानी का दरवार तो पहले ही सजा लिया था आज मैं सब भगवानों को स्थापित कर दूँगी और स्थापित करने के बाद उनकी पूजा करूँगी और तो बस वीडियो स्टार्ट कर देते हैं अब मैं सबसे पहले अपने भगवानों को निलाना स्टार्ट कर देती हूं, उन्हें भी नए कप्ड़ पहना के तैयार कर देते हैं, और उन्हें उनकी जगा पर बठा देते हैं, इस्थापित कर देते हैं, क्योंकि 9 दिन तक के लिए जो ये हम चौकी लगाते हैं, वो नहीं हिलती है, देवी जी जो मैं बठाती हूं, वो मैं 9 दिन तक नहीं हिलाती हूं, तो चलिए फटा-फट से अब इस सारे काम स्टार्ट तो अब मैंने अपने सारे देवी देफता को नहिला लिया है, तैयार करने के लिए उनके सारे वस्तर निकालके रख लिये हैं, जो भी मैं नए लेकर आई हूँ, वैसे तो मैं हर तोहार पे भगवान के भारी-भारी और हैवी वस्तर लेकर ही आती हूँ, तो वो मैं जरूरी तो जो मेरे भारी-भारी पोशाक होती हैं, उन्हें मैं अलग रख लेती हूँ इन्ही फेस्टिवल्स को पहनाने के लिए, जैसे कि ये पोशाक मैं जन्मास्थमी पे ही अभी लेकर आई थी, तो जन्मास्थमी के बाद मैंने ये आज ठाकोजी को पहना दी, क्योंकि डेली मे हम इतनी हैवी-हवी पोशाक नहीं पहनाते हैं, जब हम तुछ भी इतने हैवी कप्रे डेली में नहीं पहनते, तो भगवान को भी नहीं पहना सकते हैं, तो ये हैवी पोशाक मैं इनको सम्हाल के रख लेती हूँ पेस्टिवल पे पहनाने के लिए, तो ये जन्मास्थमी ये पोशाक है, जिन्होंने जन्मास्थमी का व्लॉग महीं देखा है, वो एक बड़ आके जरूर देख लिएगा, तो ये जन्मास्थमी की पोशाक मैंने ठाकुर जी को आज पहना दिये थे, बाकि कुछ और भी पोशाक लेकर आई थी, वो नई थे, तो उन्हें मैं अपन से पहले मैं तस्वीर लगती थी, तो तस्वीर पे माला या ये सब चीजे थोड़ा सा मतलब सेट नहीं हो पाता था, तो इस बार मैंने सोचा था कि मैं देवी मा की मूर्ती ही लेकर आऊंगी, क्योंकि मूर्ती पे शिंगार भी बहुत अच्छे से हो जाता है, वो शाक भी बहुत अच्छी लगती है, तो ये सारी चीजे मैं उनकी लेकर आई थी, तो मैंने उनका इस तरीके से शिंगार कर दिया था, वैसे तो और भी शिंगार किया जाते है, मूर्ती का और भी शिंगार किया जा सकता है, लेकिन मैंने जादा नहीं किया था, मैंने इसी तरीके से हलका शिंगार किया था, क्योंकि मैं एक बार मार्क्राश से पूरा शिंगार कराऊंगी उसके बाद ये सब करूंगी, तो मैंने देवी मा को पूरी तरीके से दूद दही से नहिला कर अच्छे से कर लिया था, उसके बाद मैंने इनकी पोशाक पहना दी थी अब ये देवी मा को मैं आज यहां पे चौकी पे विराजमन कर दूँगी सबसे पहले आप लोगों को बता दूँ अगर किसी को डाउट है कि मैंने दो दिन पहले दरवार लगाया था और आज इस तरीके से करा है और जो हमारे कनागा चल रहे होते हैं उसमें इस तरीके के काम नहीं करते तो मैं डेकॉरेशन कर लेती हूँ लेकिन आज सुभा मैंने उठके सारा काम करके पूरे रूम में ये चौकी को भी थोड़ा सा हिला लिया था और सब मॉपिंग विगहरा करने के बाद गंगा जल पूरे ही कमरे में और सब जगा चिड़क दिया था और उसके बाद ये सब चीज़े अपनी जगा सेट कर दी थी हम भगवान नहीं एक दो दिन पहले सेट करते हैं भगवान विगहरा ब्राजमान मैं आज के ही दिन करती हूँ और वो भी इनकी चौकी पे और एक तो कुछ इस तरीके से है तो फिलाली मूर्ती में मुझे ये डेकोरेशन बहुत अच्छी लग रही थी शिंगार बहुत अच्छे से हुआ चुन्दमी विगरा बहुत अच्छे से पहन पाई जो तस्वीर पे होना थोड़ा सा मुश्किल होता है और ये मैंने आपको पहले बने दिखाया था जिन्हों ने मेरा व्लास्ट व्लॉग में देखा है वो देख लिजेगा ये सिर्फ देकोरेशन के लिए है मैं वैसे कलश इस्थापित नहीं करती काफीलों का मानना है करना चाहिए पर मैं ओ beef किया नहीं है तो मैं ऐसा नया चाहरी थी तो ये उस देकोर बार बार उठके जाना फोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है यह मेरी पूजा की थाल इसे भी मैं रेडी कर लूँगी पूल से धूब बत्ती विगेरा आप लोग जैसे जो जो यूज करते हैं मैं तो फिलाल पूल प्रोली चावल धूब बत्ती और बत्ती विगेरा सब सेट क कि मैंने काफी लोगों से सुना था यूटूब पे भी देखा था काफी सारे लोगों ने मुझे बताया भी था कि अगर आप इस तरीके से करेंगे तो प्रॉब्लम नहीं होती है तो मैंने इस बार कलावे से करी है और यह अखंजोत मेरी पूरे 9 दिन तक चलती है जिस रू दन का इत्र है यह कुछ इस तरीके से स्प्रे वाला भी मिल जाता है मार्केट में आपको असानीते मिल जाएगा सारा शिंगार करने के बाद मैंने भगवान को थोड़ा से पर्फ्यूम भी लगा दिया हम लगाते है तो भगवान का लगाना भी जरूरी है फिर मैंने कर ली कर दो भगवान का लगवान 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 झाल झाल पूजा की दूबती विगहरा सब मैंने जला दिया है और पीका विगहरा लगा दिया है अब मैं करूँगी अग्यारी तो उसके लिए हमेचे यह होता है यह कंडा तो इसे मैं गैस पर रख देती हूँ और इसे तब तक हम इसको जलाते हैं जबते कि प्रॉपर काला ना हो जाए ताकि इसमें से धुआ निकलना बंध हो जाए क्योंकि जब हम अग्यारी करते हैं तो उसमें अलरी बहुत सारा धुआ निकलता ही है सबके अपना तरीका है कुछ लोग सिर्फ आज के दिन और लास वाले डे करते हैं कुछ लोग पूरे नौ दिन करते हैं तो मैं तो फिलाल अग्यारी पूरे नौ दिन करती हूँ सबके अपने अपने करने के तरीके हैं अपनी श्रद्धा है पूजा होनी चाहिए श्रद्धा के साहत फिर आप कैसे भी कीजे सबके अपने अपने रीतिरेवाद है तो मैं फिलाल करूंगी अग्यारी और अग्या की आरती और आरती करने के बाद मैं जाओंगी अपने और खाम के लिए की अपने की आरती और खाम के लिए खाम के लिए खाम के लिए भाम के लिए कर दो पूजा अगर अच्छा लगा है तो चानल को लाइक करना बिलकुल नहीं भूलेगा बिलकुल नहीं भूलेगा, सब्सक्राइब करना भी मत भूलेगा और मेरी वीडियो को शेर करना भी मत भूलेगा तो पूजा करने के बाद जाती हूँ, मैं अपनी पेट पूजा का इंतिजाम करने के लिए, क्योंकि मैं पूख के पेट बरत नहीं रह सकती, मुझे प्रॉबलम हो जाती है, गैस की प्रॉबलम भी हो जाती है, साथ में माइग्रेन की प्रॉबलम भी हो जाती है, तो वैसे त तो नाश्टा बेक्फास्स मैंने पूजा करने ते पहले ही बना के रख दिया था फिर मैं अपने पूजा में लग डoc कर दिख यह तो नहीं की दिया है तो यह मैंने घोल बना के तयार कर लिया है अब बनाओंगी अपने लिए पकोडियां और धनी की चटनी और इसको में सेट करके अलग रख दूँगी ताकि अगर उसके बाद किचिन में हमें और काम करना है तो प्रॉब्लम ना हो हमारा बना बनाया एक अलग रखा रहता है जिसमें हमारे अन के हाथ नहीं लगते हैं वरना जिनके घर में चोटे बच्चे हैं या फैमली थोड़ी बड़ी है तो वहां थोड़ा सा प्रॉब्लम होती ही है अगर आपके घर में सब लोग फास्ट रखते हैं तो तो कोई बात अगर नहीं है एक आथ नहीं रखे तो तब भी अर्जिस्ट हो जाती है बच्चे का पास्ट हो और को फास्ट नहीं रखे तो मैं यह सब प्रॉब्लम हो जाती है और आप लोगो को मेरा व्लॉग पसंद आया होगा जिन्होंने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेग और जो भी मैंने चीजे जीए है और आपको नीचे डिस्क्रेप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और डेकोरेशन की व्लॉग भी मेरा आच चुका है दो दिन पहले तो आप मेरे चैनल पर जाएगा और चैनल के लास्ट व्लॉग देख सकते हैं उसमें आपको देवी मा का आप लोगो को इस सब चीजे पसंद ही आई होंगी तो पसंद आई है तो प्यार दीजेगा खुब सारा खुब सारा वीडियो को शेयर कीजेगा मिलते हैं नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए बाबाए